हेलो दोस्तों, मैं कृष्ण आर्या और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel ARYA COACHING। और मैं क्लास शुरू करने से पहले एक बात आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करते हैं, जिससे आप हमसे बहुत ही अच्छी तरह से जुड़ सकें और आप अच्छे से पढ़ाई कर सकें। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में कि Vaidyut dvidhruv की निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक कैसे प्राप्त कर सकते हैं। हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि वैद्युत क्षेत्र की अक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे प्राप्त करते हैं और आज हम लोग देखने जा रहे हैं निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे प्राप्त करते हैं। पहले एक हम Vaidyut dvidhruv लेते हैं। ये एक Vaidyut dvidhruv है जिसका नाम हम दे देते हैं AB। Vaidyut dvidhruv है AB, जिस पर देखो Vaidyut dvidhruv पर दो आवेश उपस्थित होते हैं तो दोनों पर हम आवेश भी उपस्थित कर देते हैं। एक पर दे दिया -Q आवेश, एक पर दे दिया +Q आवेश, दोनों आवेश भी उपस्थित हैं। और इसके मध्य बिंदु यहां पर हमने मान लिया है O, मध्य बिंदु मान लिया है O। अब इस मध्य बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमें ज्ञात करना है। किस बिंदु पर ज्ञात करना है? मध्य बिंदु से कुछ दूरी पर और इसकी निरक्षीय स्थिति में। ये है निरक्षीय स्थिति, इसे बोलते हैं अक्षीय स्थिति और ये होती है निरक्षीय स्थिति। तो ये निरक्षीय स्थिति में कोई बिंदु यहां पर हम मान लेते हैं P। इस बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। अच्छा, इस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे ज्ञात करनी है ये हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि बिंदु O से इस बिंदु की दूरी क्या है। तो हम देख रहे हैं इस बिंदु P की दूरी जो है वो O से R metre है या R दूरी है। ठीक है, बिंदु O से बिंदु P की दूरी कितनी है? R दूरी है। और हमें क्या ज्ञात करना है? बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अच्छा, अगर हम बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना चाहते हैं तो हमें आवेशों से दूरी प्राप्त होनी चाहिए P की, मतलब P की +Q आवेश से कितनी दूरी है और P की -Q आवेश से कितनी दूरी है, तो हम ये ज्ञात करेंगे। मतलब हमें अगर बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है तो हमें PB और ये AP, ये दोनों दूरियां हमें प्राप्त होनी चाहिए। लेकिन अभी हमें केवल R दूरी प्राप्त है और हमें मालूम है कि वैद्युत द्विध्रुव की लंबाई को हम L इधर लिख सकते हैं और L इधर लिख सकते हैं, अर्थात द्विध्रुव की लंबाई तो टोटल 2L होती है। ठीक है, अब हम देखेंगे यहां पर बिंदु या ये दूरी जो है OB कितनी है? L है, और ये OP कितनी है? R है। अब हमें दूरी कौन सी ज्ञात करनी है? BP। ये दूरी अगर ज्ञात करनी है तो हमें पाइथागोरस प्रमेय से पता चल जाता है कि ये जो कर्ण है कितना होता है, तो कर्ण is equal to होता है लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, मतलब r square plus L square. तो हम इस दूरी को क्या कह सकते हैं, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, मतलब ये हो जाएगा PB बराबर root r square plus L square. और इसी प्रकार से इधर की भी दूरी क्या हो जाएगी, root r square plus L square. ठीक है, ये चित्र समझ में आ रहा है? बिल्कुल समझिए। एक वैद्युत द्विध्रुव AB है, वैद्युत द्विध्रुव AB है जिसकी लंबाई 2L है, इसका मध्य बिंदु O है, इसके A सिरे पर -Q आवेश है, B सिरे पर प्लस Q आवेश है, और यहाँ बिंदु O से R दूरी पर, इसकी निरक्षीय स्थिति में R दूरी पर एक बिंदु P है। इसी बिंदु पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है और हम देख रहे हैं कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए हमें आवेश से बिंदु P की दूरी पता होनी चाहिए। तो आवेश Q से बिंदु P की दूरी निकल के आई है root r square plus L square, और इसी प्रकार आवेश माइनस Q से बिंदु P की दूरी निकल के आई है root r square plus L square. ठीक है, अब हम बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं। तो हम प्लस Q आवेश कारण जब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता प्लस Q आवेश कारण जो बिंदु P पर होगी उसे हम E1 से व्यक्त करेंगे, और यहाँ पर जो माइनस Q आवेश कारण बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी उसे हम E2 से व्यक्त करेंगे। तो यहाँ पर हम E2 से व्यक्त करेंगे, लेकिन E2 की दिशा किधर होगी, वैद्युत आवेश Q0 की तरफ होगी या माइनस Q की तरफ होगी, क्योंकि हमें पता है कि प्लस Q आवेश कारण जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो आवेश से बाहर की ओर होती है। तो प्लस Q आवेश कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर की ओर है और माइनस Q आवेश कारण जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो उस आवेश की ओर है, अर्थात E1 और E2 की दिशाएं इस तरह से होंगी। अब हम देख रहे हैं ना तो E1 एक क्षैतिज में है ना ही ऊर्ध्वाधर में है, और ना ही E2 भी ना क्षैतिज है ना ऊर्ध्वाधर है, अर्थात इन हम दोनों E1 को भी क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक में अलग अलग बांट देंगे और E2 को भी क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक में अलग अलग बांट देते हैं। ठीक है, तो हम देखेंगे E1 का ऊर्ध्वाधर घटक क्या होगा, तो E1 का जो ऊर्ध्वाधर घटक होगा जिसे हम लेंगे E1 cos theta के साथ, E1 sin theta के साथ में। ठीक है, मतलब हमने इसे ले लिया है E1 sin theta के साथ में। ऊर्ध्वाधर घटक का किसके साथ लेंगे, sin theta के साथ में, क्षैतिज घटक cos theta के साथ में। तो हमने E1 का ऊर्ध्वाधर घटक लिया है E1 sin theta. इसी प्रकार इसका क्षैतिज घटक क्या होगा, तो क्षैतिज घटक को लेंगे E1 cos theta के साथ में, E1 cos theta के साथ में रहेगा हमारा क्षैतिज घटक। इसी प्रकार E2 को भी दोनों भागों में बांटते हैं, तो E2 को जब दोनों भागों में बांटेंगे तो क्या हो जाएगा, तो E2 का जो क्षैतिज घटक होगा वो उसकी दिशा भी इसी ओर होगी, मतलब E1 cos theta की दिशा में ही E2 cos theta भी होगा, अर्थात ये दोनों एक ही दिशा में होंगे, इसलिए ये ऐड हो जाएंगे या जुड़ जाएंगे, तो ये हो जाएगा E1 cos theta plus E2 cos theta। ये वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है।
E1 की क्षैतिज दिशा में और E2 की क्षैतिज दिशा में, और इसकी ऊर्ध्वाधर दिशा में जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी उसकी दिशा नीचे की ओर होगी, इसलिए हम यहाँ पर इसको लिखेंगे, इसकी जो वैल्यू होगी इसकी, तो ये क्या होगी, E2 sin theta. अब हम देख रहे हैं कि E1 और E2 किसके कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, प्लस क्यू आवेश के कारण और माइनस क्यू आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रताएं हैं। और हमें पता है कि इन दोनों आवेश की बिंदु P से दूरियां समान है। अगर दूरियां समान है तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी समान होगी। लेकिन वैद्युत क्षेत्र की जब तीव्रता समान है, अर्थात हम कह सकते हैं कि E1 और E2 दोनों बराबर हैं, और E1 E2 अगर बराबर है तो E1 sin theta और E2 sin theta भी आपस में बराबर होंगे। अगर ये बराबर हैं और विपरीत दिशा में है तो ये एक दूसरे को बिल्कुल निरस्त कर देंगे, अर्थात E1 sin theta और E2 sin theta आपस में निरस्त हो जाएंगे, इनका मान शून्य हो जाएगा। ये जब निरस्त हो जाते हैं तो हमारा बचेगा क्या, E1 cos theta और E2 cos theta। ये विपरीत नहीं है बल्कि वो एक ही दिशा में है, और जब दोनों एक ही दिशा में होती हैं तो उन वैद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं को जोड़ देते हैं। अर्थात अगर हम बिंदु P पर परिणामी तीव्रता प्राप्त करना चाहते हैं तो क्या हो जाएगा, बिंदु P पर परिणामी तीव्रता होगी E1 cos theta plus E2 cos theta, क्योंकि E1 sin theta और E2 sin theta cancel हो चुका है, निरस्त हो चुका है, क्योंकि ये विपरीत दिशा में थे और ये दोनों एक ही दिशा में है, इसलिए ये जुड़ गए हैं। तो ये हमारी परिणामी तीव्रता क्या होगी, E1 cos theta plus E2 cos theta, ठीक है। लेकिन हमारे पास E1 का वैल्यू कितना है, E2 का वैल्यू कितना है, तो हमें मालूम है कि E1 E2 दोनों बराबर है, तो E1 E2 का वैल्यू हम निकाल लेते हैं। तो हमें पता है कि प्लस क्यू आवेश की बिंदु P से दूरी और माइनस क्यू आवेश की बिंदु P से दूरी बराबर है, अर्थात वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी बराबर होगी। कितनी होगी, तो प्लस क्यू आवेश तथा माइनस क्यू आवेश के कारण बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी, तो हम देख रहे हैं E1 कहिए या फिर E2 के, ये दोनों बराबर होंगी। E1 is equal to E2 बराबर क्या होगा, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला होता है 1/4 pi epsilon naught into Q upon R square. यहाँ पर R कितना है, तो R मतलब है दूरी, तो दूरी यहाँ पर कितनी है, प्लस क्यू आवेश की बिंदु P से दूरी क्या है, तो ये है दूरी root R square plus L square, और इसका भी हो जाएगा स्क्वायर, क्योंकि यहां पर होता है आर स्क्वायर, are क्या है, root R square plus L square, और इसका स्क्वायर कर दिया है, और स्क्वायर जब होता है तो रूट हट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, E1 is equal to E2 बराबर हो जाएगा 1/4 pi epsilon naught into Q upon R square plus L square. ये हमारा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकल आई है प्लस क्यू और माइनस क्यू आवेश कारण बिंदु P पर। लेकिन हमें पता है कि बिंदु P पर परिणामी जो तीव्रता होगी वो केवल होगी E1 cos theta plus E2 cos theta, ये वाले निरस्त हो चुकी हैं, अर्थात बिंदु P पर परिणामी तीव्रता क्या होगी हम निकालते हैं।
परिणामी तीव्रता, बिंदु P पर परिणामी तीव्रता क्या होगी, E is equal to E1 cos theta, E1 cos theta plus E2 cos theta, E2 cos theta, E1 cos theta plus E2 cos theta। और यहां पर हम दोनों की वैल्यू यहां पर रख देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इस तरह से बनेगा ये E is equal to E1 और E2 का वैल्यू बराबर है, तो हम इसे E1 का वैल्यू भी यही रखेंगे, E2 का वैल्यू भी यही रखेंगे, सेम वैल्यू रखेंगे, E1 E2 बराबर है। तो रखिए E1 का वैल्यू है 1/4 pi epsilon naught into Q upon root R square plus L square, root हट चुका था तो ये है R square plus L square, और इंटू में क्या होगा, इंटू में कॉस थीटा, तो क्या है कॉस थीटा। इसी प्रकार प्लस E2, E2 का वैल्यू भी यही है 1/4 pi epsilon naught into Q upon R square plus L square into cos theta, ठीक है। तो ये वैल्यू हो गया है। अब हम क्या करेंगे, यहां पर हम देख रहे हैं कि इसे हम जोड़ देंगे, जब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, या फिर कॉमन ले सकते हैं, जोड़ सकते हैं, कुछ भी कहें। तो हम क्या करेंगे, Q upon 4 pi epsilon naught into ये वाला पूरा वैल्यू, ये वाला पूरा वैल्यू कॉमन लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, 1/4 pi epsilon naught into Q upon R square plus L square, इतना कॉमन हो गया, तो अंदर क्या बचेगा, cos theta plus cos theta, ठीक है। हम cos theta भी कॉमन ले सकते थे, 1 1 बचता, 2 हो जाता, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे भी करना चाहे वैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे हो जाएगा E is equal to 1/4 pi epsilon naught into Q upon R square plus L square into cos theta cos theta बन करके 2 cos theta हो जाएगा, ठीक है, 2 cos theta हो जाएगा। अब हम यहाँ पर थीटा का वैल्यू निकाल लेते हैं, थीटा का वैल्यू कितना है, तो थीटा का वैल्यू हम लोग यहाँ पर इस फिगर से निकालेंगे। ध्यान से देखें, इसे डायग्राम को ध्यान से देखेंगे तो हम देखें यहां पर है, मान लिया ये है थीटा, इसे हम थीटा कह रहे हैं, ठीक है। और अगर ये थीटा है, ये थीटा है, तो हमें मालूम है cos theta का वैल्यू हम लोगों ने हाई स्कूल में ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा था कि cos theta is equal to होता है आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। तो यहां पर हम फिगर से निकालेंगे, डायग्राम से, डायग्राम से हमें पता चलेगा कि cos theta is equal to हो जाएगा आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण।
आधार बटे कर्ण। और आधार कितना है, तो आधार है L और कर्ण कितना है, तो कर्ण है R square plus L square। तो कॉस थीटा का वैल्यू आता है L upon root R square plus L square, और ये वैल्यू यहां पर हम रख देते हैं या पुटअप कराते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, इसलिए हो जाएगा ये E is equal to 1/4 pi epsilon naught into Q upon R square plus L square into 2, और कॉस थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, L upon root R square plus L square. ये हमारा वैल्यू प्राप्त हो जाएगा। अब हम देख रहे हैं कि ऊपर हमारा 2QL मिलेगा। 2QL कुछ याद आया, 2QL क्या होता है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, जिसे हम P से व्यक्त करते हैं, ठीक है। तो ये 2QL क्या होता है, क्योंकि 2QL बराबर क्या होता है, P। ये P क्या है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, जिसे हम P से व्यक्त करते हैं। तो हम 2QL की जगह पे क्या लिखेंगे, P लिख देंगे। तो ये हो जाएगा E is equal to 1/4 pi epsilon naught into P upon में R square plus L square और इंटू रूट को हम लिखते हैं R square plus L square की घात 1/2। रूट का मतलब होता है घात में 1/2। तो हम देखते हैं गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, ये एक घात है, ये 1/2 घात है, तो ये क्या हो जाएगी, 1 और 1/2 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 3/2, ठीक है। तो E is equal to, ये E is equal to क्या हो जाएगा, 1/4 pi epsilon naught into P upon ये हो जाएगा R square plus L square की पावर 3/2, ठीक है। ये जुड़ गई तो 3/2। और अब हम वही फिर देखेंगे जो हमने पिछले वीडियो में, पिछले डेरिवेशन में देखा था, वैद्युत क्षेत्र की अच्छी स्थिति में, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में हमने कहा था कि जो L होता है, ये L बहुत ही छोटा होता है, अर्थात वैद्युत द्विध्रुव बहुत छोटा होता है, अर्थात L बहुत छोटा होता है, और L का स्क्वायर करते हैं तो और भी छोटा हो जाता है। इसलिए क्या होगा कि L square R square की तुलना में बहुत ही छोटा होगा, और जब L square R square की तुलना में छोटा होता है तो L square को नगण्य मानते हैं, हम उसे छोड़ देते हैं। लिखेंगे जब L square is very very less than R square, तब L square को छोड़ने पर, ठीक है। अब हम L square को छोड़ देते हैं, और जब L square को छोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, ये इक्वेशन बनेगा is equal to 1/4 pi epsilon naught into P upon R square R square. अब L square छोड़ना है, अब L square छोड़ दिया, घात कितनी है 3/2 इंटू 3/2, तो ये 2 और ये पावर 2 कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा E is equal to 1/4 pi epsilon naught into P upon R cube. ये हमारा फार्मूला निकल के आ गया है वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक हमने प्राप्त कर लिया है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, P अपान are cube, और उसमें क्या था, अक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता P अपान, वहां पर 2P अपान are cube था, यहाँ पर केवल P अपान are cube है। ठीक है, अब हम अगर कहें कि वैद्युत द्विध्रुव को अगर किसी दूसरे माध्यम में रख दिया जाए जिसका अपवर्तनांक या फिर जिसका परावैद्युतांक K होता है, तब उसका फार्मूला बन जाता है E equal to 1/4 pi epsilon naught K into P upon R cube. ये फार्मूला निकल के आता है वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति का। तो हम एक बार फिर देखते हैं दोबारा, ये क्या है, एक वैद्युत द्विध्रुव AB है जिसका नाम हमने दिया है AB। ठीक है, इसकी लंबाई टोटल 2L है, इसका मध्य बिंदु है O, और इसके मध्य बिंदु से R दूरी पर निरक्षीय स्थिति में एक बिंदु P है। यहां पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमें ज्ञात करनी है। ठीक है, इसके एक सिरे पर -Q आवेश स्थित है, दूसरे सिरे पर +Q आवेश स्थित है। और अब हमें बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए हम देखते हैं कि बिंदु आवेश +Q के कारण वैद्युत क्षेत्र की मतलब दूरी कितनी होगी बिंदु P की, तो देखा root R square plus L square होता है, और इससे भी दूरियां समान होंगी। ठीक है, अब इनकी +Q आवेश कारण जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी इसकी दिशा ऊपर की ओर होगी, मतलब E1 की तरफ, और इसके -Q आवेश कारण जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी इसकी दिशा E1 मतलब -Q आवेश की ओर होगी। इन वैद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं को क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटकों में विभाजित किया है। इनके ऊर्ध्वाधर घटक E1 sin theta E2 cos theta आपस में निरस्त हो जाएंगे, और जो क्षैतिज घटक हैं वो आपस में जुड़ जाएंगे, अर्थात E1 cos theta और E2 cos theta आपस में जुड़ जाएंगे। ठीक है, तो हम देख रहे हैं -Q और +Q आवेश की बिंदु P से दूरी समान है, इसलिए इनसे मतलब प्राप्त होने वाली वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी समान होगी। इसलिए हम कह सकते हैं E1 और E2 समान होगी, तो कितनी होगी, तो 1/4 pi epsilon naught into Q upon root R square plus L square का होल स्क्वायर, क्योंकि आर स्क्वायर होता है, यहाँ पर दूरी क्या है, root R square plus L square, इसका स्क्वायर कर दिया और स्क्वायर होगा तो रूट कैंसिल हो जाएगा। इक्वेशन नंबर 1 मान लेते हैं। और बिंदु P पर जो परिणामी तीव्रता होगी क्या होगी, E1 cos theta plus E2 cos theta। तो ये E1 cos theta plus E2 cos theta, E1 का वैल्यू रख दिया है, E2 का वैल्यू रख दिया है, सेम है, और यहाँ पर ये कॉमन ले लिया है 1/4 pi epsilon naught into Q upon root R square plus L square, तो बचेगा क्या, cos theta plus cos theta. ठीक है, तो यहाँ पर ऐड होके हो जाएगा 2 cos theta. यहाँ पर हमें cos theta का वैल्यू निकालना है, वो कहां से निकालना है, डायग्राम से देखेंगे। अगर ये कोण थीटा है तो cos theta बराबर होता है आधार बटे कर्ण, और आधार यहाँ पर क्या है, L है, और कर्ण क्या है यहाँ पर, root R square plus L square है। बस हमें cos theta का वैल्यू प्राप्त हो चुका है, ये वैल्यू हम यहाँ पर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, E equal to 1/4 pi epsilon naught into Q upon R square plus L square, ऐसा ही है। बस यहाँ पर क्या किया, 2 इंटू cos theta का वैल्यू है L upon root R square plus L square, ठीक है। अब हमने क्या किया है, यहाँ पर 2QL लिखा और 2QL को हम क्या लिख दिया, P लिखते हैं, क्योंकि ये 2QL क्या होता है, वैद्युत ध्रुव आघूर्ण, जिसे हम P से व्यक्त करते हैं, P लिख दिया। तो ये हो गया R square plus L square, root को लिखते हैं घात 1/2, घात 1/2 लिख दिया है और बाद में ये घातें जुड़ गई हैं तो 3/2 हो गया है। हमें मालूम है कि L square are square की तुलना में बहुत ही छोटा होता है, तो L square को छोड़ देते हैं और जैसे L square को छोड़ते हैं तो इक्वेशन प्राप्त होता है 1/4 pi epsilon naught into P upon R square की पावर ये वाली 3/2 हो जाएगी, दो दो कैंसिल, are cube बचेगा। तो ये हमारा E is equal to 1/4 pi epsilon naught into P upon R cube, ये वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त होता है। और इसी प्रकार अगर ये द्विध्रुव निर्वात या वायु के अलावा किसी दूसरे माध्यम में स्थित है जिसका परावैद्युतांक के है, तो फार्मूला बन जाएगा is equal to 1/4 pi epsilon naught K into P upon R cube. और ये वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक है। अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और हमारे साथ जुड़े रहें। अगर चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।